अगर हम बात करें आज की जनेरेशन की तो लड़कियां किसी से कम नहीं हैं जहां आज के समय में देश बढ़ रहा है वहां महिलाएं भी हर काम में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रही है Hello everyone, my name is Dipika और आज की इस वीडियो में we will talk about the richest lady of India जो आज भारत की billionaire business woman है हाँ हाँ मैं बात कर रही हूँ रोश्नी नादर मलहूतरा की और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रोश्नी के बारे में और उनकी सफलता की जरनी के बारे में तो वीडियो को एंट तक देखना मत भूलिएगा मश्चूर बेलियनेयर शिव नादर और कीरन नादर की एक लोती बेटी रोश्नी नादर मलहूतरा का जनम 1982 डेली में ही हुआ और उन्होंने अपनी बारवी तक की पढ़ाई के लोग वेली स्कूल से ही की रोश्नी ने अपनी ग्राजवेशन और मास्टर्स की पढ़ाई नोर्थ वेस्टन उनिवर्सिटी से पूरी की एक करोड़ पती पिता की बेटी होने के बाद भी रोश्नी ने अपनी एक अलग पहचान मनाई है और काम्याबे की उन बुलंदियों को चुआ है जिसके लिए उन्होंने इतनी मेहनत की और आज यसी मेहनत का फॉल उन्हें मिल चुका है रोश्नी पो टेक बिजनस में बिलकुल भी इंटरेस्ट नहीं था बलकि उनका इंटरेस्ट तो मीडिया और एंटरेइन्मेंट सेक्टर में था और वो चाती थी कि वो मीडिया में ही अपना करियर को शुरू करे इसके लिए उन्होंने काफी काम भी किया वो CNN और CNBC जैसी कंपनियों में इसलिए वो डेली वापिस आ गई इन्दर ये टू ताउजन नाइज साल की उमर में उन्होंने S.C.L. को जॉइन किया और मात्र एक साल के अंदर उन्हें एक्जेक्यूटिव डिरेक्टर और सीयों की पोस्ट पर प्रोमोट कर दिया गया और फिर क्या था रोशनी ने सोचा कि अब वो पीछे मुड़कर नहीं देखिनी क्योंकि उन्हें भी स्पील में काफी इंट्रस्ट आ रहा था साल 2009 में रोशनी ने शिकर मलोत्रा के साथ शादी की जो कि खुद S.C.L. हेल्थ केर में चेर्में थे साल 2013 में रोशनी को S.C.L. के वोड में शामिल कर लिया गया जहां वो वाइस प्रेजिडेंट बनी ये तो मानना पड़ेगा कि रोशनी ने जहां भी कदम रखा वहां खुद को साबित कर दिखाया है चाहे वो मीडिया का सेक्टर हो चाहे वो बिजनस का सेक्टर हो 2019 में Forbes World 100 Most Powerful Woman List में रोशनी को 54th rank मिला और ऐसे काम्याबी को देखकर रोशनी के पिताजी को काफी खुशी भी हुई तब लोगों की इमांग हो गए कि अब उन्हें नया प्रेजिडेंट जाहिए उनके पिता जिनी भी जब अपनी बेटी की इस मेहनत और होसले को देखा तब वो भी इस मांग से काफी सहमत हो गए अब मानना पड़ेगा कि रोशनी की मेहनत ही है जो उनको यहां तक पहुचा पाई है आज उनकी कंपनी मिलियन्स का टरन ओवर कर रही है इसलिए रोशनी नादर मनुत्रा आज बिलियनेर बिजनस हूमन है रोशनी की कहानियों में सिखाती है कि आपका मर्थ या औरत होना आपकी सक्सेस को डिसाइड नहीं करता है आपकी मेहनत और डेडिकेशन इन सबसे उपर होनी चाहिए सक्सेसल अंत्रपुनर की जर्णी में आसिफ इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीक विद अनदर सक्सेस स्टोरी तब तक के लिए स्टे टून